हेलो फ्रेंड्स, तो आज से मैंने स्टार्ट कर दिया सामान्य विज्ञान की प्रैक्टिस सीरीज़ और उस प्रैक्टिस सीरीज़ का पेपर वन है। इसमें मैं आपको जो सामान्य विज्ञान के अंतर्गत क्वेश्चंस आएंगे फ्रॉम फिजिक्स, ठीक है, एक फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड आपके बायोलॉजी, इन तीनों से आपके प्रश्न आएंगे सामान्य विज्ञान के अंतर्गत। तो वो सारे क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस कराऊंगा। RSMSSB maximum question जो पूछती है वो एसएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से उठाती है। तो मैं मैंने अभी एसएससी के जितने भी एग्जाम्स होते हैं, चाहे सीएचएसएल हो, चाहे सीजीएल हो, चाहे आपका सीपीओ हो, चाहे एसएससी जीडी हो, ये जितने भी एग्ज़ाम होते हैं एसएससी के, उनके जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे पिक किए हैं और इन प्रैक्टिस सेट में मैं आपको प्रैक्टिस कराऊंगा, ठीक है। इसके साथ ही अगर आप देखें तो जो आपका सामान्य विज्ञान है वो आपके पेपर वन का हिस्सा है, पेपर वन, ठीक है, पेपर वन के अंदर आता है सामान्य विज्ञान। तो आप मान के चलिए कि आपके पंद्रह से बीस प्रश्न जो है सामान्य विज्ञान के अंतर्गत आएंगे, पंद्रह से बीस प्रश्न, मैक्सिमम बीस आएंगे, बीस से ज़्यादा आने की संभावना बहुत कम है। सिक्सटी फाइव ये टू सेवेंटी क्वेश्चन तो आपके राजस्थान जीके के होंगे, पैंसठ से सत्तर तो आपके राजस्थान जीके के होंगे, करंट अफेयर्स इंक्लूडेड होगा उन्हीं में। इसके अलावा अब जो आपकी मैथ्स प्लस रीजनिंग है वो आपके पंद्रह से बीस क्वेश्चन होंगे और पंद्रह से बीस ये होंगे सामान्य विज्ञान के। तो रेशो ऐसे ही चेंज होगा, अगर पंद्रह इसके आ जाएंगे तो बीस मैथ वगैरह, मैथ प्लस रीजनिंग के आ जाएंगे, और अगर मैथ प्लस रीजनिंग कम आएंगे तो विज्ञान के ज़्यादा आ जाएंगे। तो इसी तरह का आपका कुछ अरेंजमेंट होगा। और सबसे ज़्यादा तो जीके के आएंगे, राजस्थान जीके के। इंडियन जीके नहीं आएगी, इंडियन करंट अफेयर्स भी नहीं आएंगे, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा क्योंकि वो मेंशन नहीं कर रखा सिलेबस में। तो स्टार्ट करते हैं इस प्रैक्टिस सेट से। इसमें मैंने मैं आपको बताता हूँ, फिजिक्स के दस क्वेश्चन लिए हैं, केमिस्ट्री के दस क्वेश्चन लिए हैं और बायोलॉजी के दस क्वेश्चन लिए हैं, ठीक है। टोटल थर्टी क्वेश्चन मैंने इसमें लिए हैं और इसमें मैंने वो क्वेश्चंस लिए हैं जो आपको, जिससे आपके जो कोर एरियाज होते हैं ना, कोर एरियाज होते हैं, कई ऐसे एरियाज होते हैं जिनसे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं हमेशा। जैसे आपके डिजीज़ हो गई, अगर आप बायोलॉजी में देखोगे तो बीमारियों से हमेशा सवाल आता है, या अगर आप केमिस्ट्री से देखोगे तो वहाँ पे आपको पूछेंगे कि केमिकल फार्मूलाज पूछ लेंगे, जैसे कपड़े धोने का सोडे का फार्मूला बताओ, नहाने के नहाने के जो साबुन होता है उसका जो फार्मूला बताओ, ठीक है, या जिप्सम का फार्मूला बताओ। तो इस तरह के फार्मूलाज बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। अगर आप फिजिक्स में देखोगे तो फिजिक्स में आपको हो सकता है फोर्स जैसे यूनिट बताओ, ऐसा यूनिट पूछ लेते हैं, ठीक है, या किसी वैज्ञानिक का नाम बताओ जिसने कोई आविष्कार किया हो। इस तरह के प्रश्न जो है एवरग्रीन प्रश्न होते हैं और ये हमेशा पूछे जाते हैं। तो मैंने कोशिश की है कि ऐसे प्रश्नों को ज़्यादा से ज़्यादा इंक्लूड करूं जिनके आने की संभावना ज़्यादा हो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। और ये पीडीएफ अगर आपको डाउनलोड करनी है, ठीक है, इसकी पीडीएफ मैं शेयर कर दूंगा डीएल अपलोड वेबसाइट पे, डीएल अपलोड, मैं उसका लिंक आपको दे दूंगा, आपको वहाँ से डाउनलोड कर लेनी है। मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि डीएल अपलोड से आप मेरे सारे डॉक्यूमेंट्स कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने मैं धीरे धीरे उस पर अपलोड करते जा रहा हूँ, मैं आपको लिंक देता जाऊँगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। तो मैं डीएल अपलोड वेबसाइट पर आपको ले चलता हूँ, ठीक है। तो मैंने आपको ये लिंक शेयर किया था, आपको दिख रहा होगा ये लिंक, मैंने आपको ये लिंक शेयर किया था, ठीक है। इस लिंक को मैं वापस आपको शेयर कर दूंगा।
इस लिंक से आप क्या करोगे, आप सीधे इस पेज पे आ जाओगे जो अभी आपको दिख रहा है इस लिंक के थ्रू। और जैसे आओगे आपको यहाँ पे दो ऑप्शन दिखेंगे, premium download and free download. आपको प्रीमियम नहीं करना, फ्री वाले पे क्लिक करना है। जैसे आप फ्री पे क्लिक करोगे ये आपको रीडायरेक्ट कर देगा एक दूसरे पेज पे, ठीक है। वहाँ पे आपको ये फॉलो स्टेप्स दिख रहे हैं, तो ये टेन टेन सेकेंड्स के तीन ऐड हैं, थर्टी सेकेंड्स के टोटल एड्स हैं। ये जैसे आप चेक करोगे तो यहाँ पे जो कंटिन्यू टू डाउनलोड है ना, ये ऑप्शन आपका इनेबल हो जाएगा और आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको प्रॉपर स्टेप्स देखने हैं तो मेरा अभी लेटेस्ट वीडियो मैंने डाल रखा है इससे पहले वाला, उसको देख लेना कि कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से आपको पता चल जाएगा। आपको बस इस पर क्लिक करना है, चेक ऑफर्स पे। जैसे क्लिक किया मैंने इस ऐड पे तो यहाँ पे सेकंड्स चल रहे हैं। जैसे ये सेकंड्स ये पूरे कंप्लीट हो जाते हैं तो यहाँ पे ब्लू आपको निशान आ जाएगा, इसका मतलब ये आपका कंप्लीट हो गया स्टेप, ठीक है। जैसे ये वाला स्टेप कंप्लीट हो गया, सेम आपको इन दो स्टेप्स के साथ भी करना है। जब आप ये पूरा कर दोगे तो कंटिन्यू टू डाउनलोड वाला ऑप्शन इनेबल हो जाएगा और आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ये वाली पीडीएफ भी मैं इस पर अपलोड कर दूंगा, आप डाउनलोड कर लेना, मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा कमेंट सेक्शन में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब विद द फर्स्ट क्वेश्चन. और फर्स्ट क्वेश्चन आपका है, कैथोड किरणें डैश की एक किरण है, ठीक है। तो जो कैथोड किरणों का टाइप है वो किस तरह का है, क्या यूज़ करती है वो? तो यहाँ पे आपका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों इलेक्ट्रॉन, तो डी ऑप्शन। मैंने इसमें व्याख्या से ही समझाया आपको। तो जैसे इसमें आपको आंसर दिखेगा डी, कैथोड किरणें इलेक्ट्रॉनों की एक धारा होती है जो विसर्जन नलिका में कैथोड इलेक्ट्रोड से एनोड, एक तो कैथोड इलेक्ट्रोड होता है, एक एनोड होता है, तो कैथोड टू एनोड की तरफ बहती है और इसी से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पहला वाला जो क्वेश्चन था आपका, ये आपका था फिजिक्स का क्वेश्चन, ये आपको दिख रहा है, ये आपका केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, ठीक है, ये केमिस्ट्री का क्वेश्चन है। तो इसमें क्या पूछा गया है, जब मिश्रण में पानी, जब मिश्रण में पानी में मिलाने, मिश्रण में पानी को मिलाने को लिख लेना है यहाँ पे, जब मिश्रण में पानी को मिलाने के बाद भारी घटक नीचे बैठ जाता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इस प्रक्रिया को दोस्तों कहते हैं, जैसे आपका मान लो कोई भी मिश्रण है उसमें आपने बहुत ज़्यादा वाटर मिला दिया तो जो भी भारी पदार्थ होंगे वो तले पे बैठ जाएंगे। इसको बोलते क्या, इसको बोलते हैं सेडिमेंटेशन, अवसादन, अवसादन बोलते हैं इसको। तो मिश्रण में जल मिलाने पर भारी अवयवों घटकों के नीचे तले में बैठ जाने के प्रक्रम को अवसादन या तलछटीकरण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या पूछ रहा है, निम्नलिखित में से क्या दाब की एसआई इकाई है? तो आपको एसआई यूनिट्स याद करनी है, एसआई यूनिट्स आपको अच्छे से याद करनी है कि पा, आ, पास्कल किसकी होती है, कैंडेला किसकी होती है, ल्यूमेन किसकी होती है। तो पास यहाँ पे जो पास्कल होती है वो दाब की एसआई इकाई होती है। तो मैं और आपको बताता हूँ उसमें डिटेल में, ठीक है। तो यहाँ पे दाब यानी प्रेशर, ठीक है, तो प्रेशर की क्या होती है, पास्कल होती है। इसके बाद ज्योति फ्लक्स होती है उसकी ल्यूमेन होती है, और तरंग दैर्ध्य, ठीक है, उसकी होती है एंगस्ट्रॉम। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलता है, क्वेश्चन नंबर फोर। ये आपका बायोलॉजी का क्वेश्चन है। इसमें देखो बायोलॉजी में सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं आपके रोग, ठीक है, रोग यानी डिजीजेज। तो डिजीजेज के बारे में बहुत पूछा जाता है। एक आपको पूछते टॉपिक उनका फेवरेट होता है विटामिन्स, विटामिन्स पूछे जाते हैं, तो विटामिन्स और आपके डिजीजेज हो गई, और आ, कुछ आपको पूछ लेंगे जैसे जो भी आपके वैज्ञानिक नाम होते हैं जानवरों के या पौधों के, उनसे संबंधित प्रश्न आते हैं, तो ये फेवरेट टॉपिक्स होते हैं, तो ये आपको अच्छे से करके जाने हैं। रोग सारे आपको पता होने चाहिए, विटामिन आपको सारे पता होने चाहिए, इनसे रिलेटेड आपको एक भी टॉपिक नहीं छोड़ना। ये बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये ये हमेशा पूछती है RSMSSB, तो इसको आपको अच्छे से कवर करके जाना है, रोग और विटामिन्स। तो यहाँ पे मैंने रोग वाला जो है, जो अच्छे क्वेश्चन है वो लिए हैं, क्योंकि इजी तो सबको आते हैं कि विटामिन ए की कमी से रतौंधी हो जाता है, विटामिन बी की कमी से आपके, विटामिन बी की कमी से आपके कौन सा होता है बताइए, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है, विटामिन डी की कमी से आपका हो जाता है रिकेट्स हो जाता है, तो ये डी से हो जाता है, ये ए से हो जाता है। विटामिन बी की कमी से आपका बेरी बेरी रोग हो जाता है, आपने सुना होगा बेरी बेरी, ये बी की कमी से होता है, बी, ठीक है। अब देखिए बी और बी कॉम्प्लेक्स में डिफरेंस है, तो बी कॉम्प्लेक्स यहाँ पे ये बी थ्री वाले की बात कर रहा है, बी थ्री, तो बी थ्री वाला जो विटामिन होता है इससे कौन सा, इसमें पूछ रहा है नियासिन, जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स ग्रुप का एक विटामिन है, की कमी से कौन सा रोग होता है, तो इसको नियासिन को पहले तो बी थ्री बोलते हैं, बी थ्री, ठीक है, और इसकी कमी से रोग होता है पेलेग्रा। तो याद रखिएगा ये कठिन सवाल है, ये रतौंधी, रिकेट्स, ये सब तो ईजी है क्योंकि सब पढ़ते आ रहे बचपन से, बट ये बी थ्री जो कॉम्प्लेक्स आपके होते हैं ना, कॉम्प्लेक्स विटामिन, इनके बारे में कम पता होता है। जैसे अभी आपको पूछ ले बी ट्वेल्व, ठीक है, तो ये सब आप रट लेना, बी के बहुत सारे पार्ट होते हैं, बी ट्वेल्व हो गया, बी सिक्स हो गया, ये सारे आपको पता होने चाहिए। यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा पेलेग्रा। तो हम देख लेते हैं इसका एक्सप्लेनेशन। नियासिन को विटामिन बी थ्री कॉम्प्लेक्स कहते हैं। नियासिन का रासायनिक नाम भी आपको याद रखना है, निकोटिनिक, निकोटिनिक एसिड, निकोटिनिक अम्ल या नियासिन। नियासिन की कमी से पेलेग्रा नामक रोग हो जाता है, ठीक है, जिससे त्वचा फूल जाती है, अनिद्रा और तंत्रिका तंत्र असामान्य हो जाता है, ठीक है। रिकेट्स के क्या होता है, ऑलरेडी बता चुका हूँ मैं, रिकेट्स होता है विटामिन डी की कमी से, और रतौंधी यानी नाइट ब्लाइंडनेस, रात को दिख, ना दिखने की बीमारी इसको बोलते हैं, और इसको विटामिन ए की कमी से होता है, इसको रतौंधी बोलते हैं हिंदी में। क्वेश्चन नंबर फाइव, अल्कोहल पानी से अधिक वाष्पशील होता है। वाष्पशील मतलब वोलेटाइल, मतलब जो भाप बन जाए, तुरंत भाप बन जाए। वाष्पशील मतलब जो द्रव से वाष्प की तरफ चला जाए, यानी द्रव से भाप बन जाए, उसको वाष्पशील बोलते हैं, क्योंकि डैश पानी से कम होता है। तो अगर किसी का बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है, एक बॉइलिंग पॉइंट आता है, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट क्या है पता होना चाहिए आप सभी को, हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड, ये वाटर का बॉइलिंग पॉइंट होता है। तो बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, द्रव से गैस की अवस्था में जो परिवर्तन होता है, तो वो जिस पॉइंट पे होता है, माना कोई एक टेम्परेचर होगा जिसके बाद वो द्रव जो है गैस बन जाएगा, यानी वेपर बन जाएगा, भाप बन जाएगा, तो उस पॉइंट को क्या बोलते हैं, उस पॉइंट को बोलते हैं बॉइलिंग पॉइंट, और हिंदी में क्या बोलते हैं, क्वथनांक।
तो यहाँ पे अल्कोहल पानी से अधिक वाष्पशील क्यों होता है? क्योंकि उसका क्वथनांक क्या होता है दोस्तों, कम होता है। यानी अगर आप अल्कोहल को 100 डिग्री से कम से, आ, मतलब 100 डिग्री से नहीं, अगर आप अल्कोहल को इससे भी कम टेम्परेचर पे उसको गर्म करोगे तो अल्कोहल जो है वो भाप बन जाएगा। और इसके और भी रीजंस होते हैं, इतने डिटेल में आपको जाने की जरूरत नहीं है। वैसे मैं बता देता हूँ, जो पानी के मॉलिक्यूल्स होते हैं ना, उनके बीच में जो बॉन्ड होता है वो स्ट्रॉन्ग होता है, लेकिन जो अल्कोहल के मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके बीच में बॉन्ड इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता, तो ये वीक बॉन्ड होते हैं और पानी के बीच में होता है स्ट्रॉन्ग बॉन्ड, ठीक है। एक ये भी डिफरेंस है, इसकी वजह से इसका जो है क्वथनांक कम होता है। और इसकी अगर आपको डेफिनेशन देखनी हो, मैं आपको डिटेल में बताता हूँ, पहले तो इसकी व्याख्या देख लेते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा boiling point, A option. Alcohol का क्वथनांक पानी के क्वथनांक से कम होने के कारण अल्कोहल पानी से अधिक वाष्पशील होता है, ठीक है। और इसका कारण क्या होता है, अल्कोहल का जल की अपेक्षा कम ध्रुवीय होना। ध्रुवीय मतलब अणु जो है आपस में मजबूती से नहीं जुड़े होते और अल्कोहल के थोड़े जो है उतने मजबूती से नहीं जुड़े होते जितने पानी के जुड़े होते हैं, ठीक है। अब हम देख लेते हैं क्वथनांक की डेफिनेशन भी देख लेते हैं, जो साइंटिफिक डेफिनेशन होती है। वह ताप जिस पर ये डायरेक्टली पूछे जा सकता है, आपको ये डेफिनेशन दे देंगे और पूछेंगे बताओ ये क्या है, क्वथनांक है, गलनांक है या हिमांक है, ठीक है। ऐसे आपको तीन चार ऑप्शन दे देंगे, तो आपको पता होना चाहिए साइंटिफिक डेफिनेशन क्या है क्वथनांक की। तो वह ताप जिस पर द्रव का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाए उस द्रव का क्वथनांक कहलाता है। और यहाँ पे आ, पानी का कितना है मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड है। अगर द्रव में अशुद्धियाँ मिला दें तो उसका क्वथनांक बढ़ जाता है। ऊंचाई पर वायुमंडलीय दाब कम होने के कारण ही जल 100 डिग्री सेंटीग्रेड से कम तापमान पर ही उबलने लगता है। जल का वास्तविक क्वथनांक 100 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो मान लो अगर मैं माउंट एवरेस्ट पे चला जाऊं तो वहाँ पे क्वथनांक जल का कितना होगा, 100 डिग्री सेंटीग्रेड होगा क्या? नहीं होगा, उससे कम होगा, तो लेस देन 100 डिग्री सेंटीग्रेड होगा, याद रखना। और ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि एक बार मुझे याद है, ये शायद यूपीएससी में पूछा गया था ये क्वेश्चन, ठीक है, ऐसा ही कुछ था, उसमें तीन चार ऑप्शंस थे ऐसे, तो उसमें एक स्टेटमेंट ये भी था कि बताइए जो है द्रव का क्वथनांक पानी का क्वथनांक बदलता है नहीं, ऐसा क्वेश्चन था कुछ। तो ये बदल सकता है अगर आप ऊंचाई पे बढ़ते जाओगे तो क्वथनांक कम होता जाएगा, क्योंकि आपको पता है ऊंचाई पे प्रेशर वैसे ही कम होता है, ठीक है, ऊंचाई पे प्रेशर कम होता है, आपको सभी को पता है ये चीज़। तो इस वजह से इसका क्वथनांक भी कम होता जाता है, मानी कम कम टेम्परेचर पे भी पानी उबल जाएगा वहाँ पे। तो इस चीज़ को भी याद रखिएगा, ऐसा भी पूछा जा सकता है सवाल। तो मैंने इस एक सवाल से आपके चार पांच कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिए यहाँ से। नेक्स्ट पे चलते हैं। भौतिक मात्रा एंट्रोपी की इकाई क्या है? ठीक है, भौतिक मात्रा एंट्रोपी की इकाई है दोस्तों जूल प्रति केल्विन। तो डी ऑप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे आप देख लेना, इसका प्रतीक भी याद रखना, एस होता है, एस, ठीक है, एस, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं। 1934 में किसने साइक्लोट्रॉन का आविष्कार किया था? साइक्लोट्रॉन का आविष्कार किसने किया था? और एक पार्टिकल था। साइक्लोट्रॉन होता क्या है ध्यान रखना, एक तो इस ये है एक पार्टिकल, इट्स अ पार्टिकल, ठीक है, एक कण है। साइक्लोट्रॉन एक प्रकार का एक कण त्वरण है जिसमें आवेशित कण सर्पिल मार्ग से केंद्र की केंद्र से बाहर की ओर त्वरित होते जाते हैं। तो एक इसकी डेफिनेशन भी आपको याद रखनी है, हो सकता है ये पूछ ले कि साइको, ये आपको स्टेटमेंट दे देगा, एक आवेशित कण जो सर्पिल मार्ग से केंद्र से बाहर की ओर जाते हैं, चार ऑप्शन दे देगा साइक्लोट्रॉन और इसी तरह के तीन चार ऑप्शन दे देगा, तो ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इस तरह आपको पता होना चाहिए। और साइंटिस्ट के क्वेश्चन भी पूछती है RSMSSB, तो नॉर्मल वाले जो हैं, ये रेडियो का आविष्कार किसने किया, ठीक है, मार्कोनी ने किया, ये सब तो आपको पता होना ही चाहिए। बेसिक वाले तो आपको पता होनी चाहिए, एडवांस लेवल के ये भी पूछ सकती है, साइक्लोट्रॉन हो गया, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन भी पूछ सकती है। तो मैंने इसको भी यहाँ पे इस मॉक टेस्ट में जो है इस क्वेश्चन को पिक कर लिया। यहाँ पे जो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका अर्नेस्ट ओ लॉरेंस। और इसके लिए इनको नोबेल प्राइज़ भी मिला था नाइनटीन, नाइनटीन थर्टी नाइन में इनको नोबेल पुरस्कार भी मिला था इस आविष्कार के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे पढ़ लेते हैं, साइक्लोट्रॉन एक प्रकार का कण त्वरक पार्टिकल एक्सेलरेटर। अगर आप हॉलीवुड मूवीज़ के फ़ैन हैं तो कई मूवीज़ बन चुकी है इस पर, पार्टिकल एक्सेलरेटर के कॉन्सेप्ट पे कई मूवीज़ बन चुकी है, ठीक है। तो आप वहाँ से सर्च कर लेना। और पार्टिकल एक्सेलरेटर मतलब ये अभी साइंटिस्ट ये सर्च कर रहे हैं इससे कि आपको अगर इनफाइनाइट एनर्जी चाहिए, एक एनर्जी का ऐसा सोर्स जो चलता ही रहे, तो उस चीज़ को बनाने में इस चीज़ का बहुत योगदान होता है। ये पार्टिकल एक्सेलरेटर, ये कौन, ये जो होते हैं ना पार्टिकल एक्सेलरेटर, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इससे हमारी एनर्जी की आवश्यकताएं पूरी हो सकती है। वो आप देख लेना और सर्च कर लेना, इतना आपको खैर डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। तो आप समझ लो इसके आविष्कार किसने किया था, अर्नेस्ट और लॉरेंस, ठीक है। अर्नेस्ट और लॉरेंस ने इसका आविष्कार किया था, इसकी खोज की थी। वर्तमान समय में कृत्रिम त्वरांतरण तकनीकी के लिए सबसे प्रबल उपकरण है, ठीक है। और इसके लिए इनको 1939 में नोबेल पुरस्कार भी मिला था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है? तो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन बदलेगा दोस्तों? बैटरी। बैटरी के अंदर जो है आपको पता है ना, वहाँ पे जो रासायनिक क्रिया होती है उससे क्या होती है, आपकी करंट जनरेट होती है, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। और यहाँ पे आप देख लो, बैटरी क्या करती है, इसको विद्युत सेल भी बोलते हैं, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है। डायनेमो यानी विद्युत जनरेटर, ठीक है, विद्युत जनरेटर इसको बोलते हैं, यांत्रिक या गतिज ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन।
नीचे दिए गए पोषक तत्वों में से दूध में क्या बहुत अल्प मात्रा में होता है? तो दूध में कैल्शियम बहुत होता है, प्रोटीन भी होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, विटामिन सी नहीं होता दो तो इतना नहीं होता, बहुत ज़्यादा कम होता है विटामिन सी, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपका विटामिन सी। क्वेश्चन नंबर टेन, बहुरूप दर्शक यानी कैलिडोस्कोप का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? तो इसका आविष्कार किया था डेविड ब्रिवेस्टर ने। और टिम बर्नर्स ली ने किसका किया था? डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, याद रखना ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, वैसे भी कंप्यूटर साइंस में पूछा जाता है। तो डेविड ब्रूस्टर ने 1817 में बहुरूप दर्शक यानी कैलिडोस्कोप का आविष्कार किया। टिम बर्नर्स ली ने डब्ल्यू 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 यानी वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किया। और एक और ये है जो आपके एलन एलन ब्लूमेंस्टीन है, ठीक है, एलन ब्लूमलिन है। एलन ब्लूमलिन ने किसका किया था? Telecommunication, sound recording and radar जैसे इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का आविष्कार किया था। इस चीज़ को भी याद रखिएगा, एलन ब्लूमलिन। क्वेश्चन नंबर इलेवन, ये आपका बायोलॉजी का क्वेश्चन है। हरे पौधे सौर ऊर्जा को किसमें परिवर्तित करते हैं? तो ये किसमें करते हैं दोस्तों? रासायनिक यानी केमिकल एनर्जी में उसको कन्वर्ट करते हैं। तो ये आप डिटेल पढ़ लेना। हरे पौधे क्या करते हैं? प्रकाश संश्लेषण द्वारा सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। फोटो इलेक्ट्रिक सेल प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं, ठीक है, जो आपके सोलर पैनल होते हैं उसकी बात हो रही है यहाँ पे। सोलर पैनल क्या करते हैं? प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। लाउड स्पीकर वैद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। सितार एवं अन्य वाद्य यंत्र यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में, मोमबत्ती रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तित करती है। तो ये सब आप चीज़ें याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, विद्युत परिपथ में विभवांतर मापने के लिए प्रयुक्त मापक क्या कहलाता है? तो इसको वोल्टमीटर बोलते हैं, ठीक है, वोल्टमीटर बोलते हैं। दो चीज़ें होती है जो आपकी बहुत कॉमन होती है, एक तो अमीटर होती है, ठीक है, अमीटर, अमीटर, एक होती है वोल्टमीटर। तो इन दोनों चीज़ों को याद रखिएगा। धारा मापने के लिए हम अमीटर का यूज़ करते हैं, विभवांतर मापने के लिए हम वोल्ट मीटर का यूज़ करते हैं। मैंने सारा डिटेल इसमें दे दिया है। और इसकी जो है खोज किसने की थी? हैंस ऑरेस्टेड ने, ये भी याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 1890 में हैंस ऑरेस्टेड ने इसकी खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बारिश की बौछार के बाद एक इंद्रधनुष के निर्माण की प्रक्रिया में सूर्य का प्रकाश छोटे पानी की बूंदों के माध्यम से डैश हो जाता है। तो क्या होता है वो? आ, उसको डिस्पर्स बोलते हैं, डिस्पर्स हो जाता है, वर्ण विक्षेपित। तो डी ऑप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित ग्रंथियों में से एंजाइम टाइलिन का स्रोत क्या है? तो टाइलिन मिलता है दोस्तों लार ग्रंथियों में। तो आप पढ़ लेना इसमें, मैंने इसमें पूरा इसमें डिटेल लिख दी है। तो टाइलिन होता है लार ग्रंथियों से निकलता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, कौन सी प्रक्रिया से समुद्री जल से नमक प्राप्त किया जाता है? तो इसको बोलते हैं हम इवेपोरेशन। भाई पानी को भाप बना दो और फिर जो बचता है अवशेष उससे नमक को अलग कर लो, तो इसको बोलते हैं इवेपोरेशन यानी वाष्पन। तो सी ऑप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्न यदि किसी वस्तु की शक्ति को डायोप्टर के रूप में व्यक्त किया जाता है तो वह वस्तु की, मतलब किसकी बात हो रही है बेसिकली, वह वस्तु कोई क्या होनी चाहिए, लेंस होना चाहिए, क्योंकि लेंस की जो शक्ति है उसको डायोप्टर के रूप में व्यक्त करते हैं। और शक्ति अगर मान लो मैं पी से डिनोट करता हूँ तो वन अपॉन एफ होता है, याद रखना। और ये एफ क्या होता है, फोकल है, ठीक है, फोकल लेंथ होती है एफ, और पी आपकी हो जाएगी शक्ति। तो यहाँ पे देख लेते हैं, तो फोकल, फोकल जो है इसको फोकस दूरी बोलते हैं हिंदी में, फोकल लेंथ बोलते हैं इंग्लिश में। तो P बराबर वन अपॉन एफ होता है, इस चीज़ को याद रखिएगा। कई बार डायरेक्ट, कई बार क्वेश्चन भी आ जाता है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ जाता है, आपको P आपको F दे देगा और P पूछ लेगा, इस तरह के क्वेश्चन, ईजी क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार। तो आपको पता होना चाहिए P बराबर वन अपॉन एफ, एफ होता है फोकस दूरी, ठीक है, और P जो होती है वो लेंस की शक्ति होती है। लेंस की शक्ति से क्या समझते हैं हम कि लाइट को कितना बैंड कर सकता है कोई लेंस, उसको बोलते हैं लेंस की शक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इनमें से कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है? रासायनिक परिवर्तन इनमें से कौन सा नहीं है? तो रासायनिक परिवर्तन का मतलब क्या होता है, मान लो एक रिएक्शन हुई दो पदार्थों में, ये ए है और ये बी है, इनमें अगर रिएक्शन हुई तो सी बन गया, ठीक है। अब सी से मैं ए और बी नहीं बना सकता, इसको बोलते हैं रासायनिक परिवर्तन। मैक्सिमम केसेज में कुछ एक्सेप्शंस होते हैं, लेकिन मैक्सिमम केसेज में मैं अब रिवर्स नहीं कर सकता इसको, तो रिवर्स नहीं कर सकता। जैसे दूध है, दूध से आपने दही बना दिया तो दही से आप वापस दूध नहीं बना सकते, तो ये रिवर्स पॉसिबल नहीं है। तो इसको हम बोलते हैं केमिकल रिएक्शन, रासायनिक परिवर्तन। लेकिन जिसमें रिवर्स पॉसिबल है वो भौतिक परिवर्तन होता है। जैसे इसमें कौन सा रिवर्स पॉसिबल है, only B option right answer हो सकता है। पानी को भाप में परिवर्तित कर दो और भाप को वापस ठंडा कर लो तो पानी मिल जाएगा। तो प्रॉपर्टी में कोई चेंज नहीं हुआ। चेंज किस में होता है, स्टेट में। स्टेट यानी क्या होता है, हिंदी में क्या बोलते हैं, अवस्था। ओनली अवस्था में परिवर्तन होता है दोस्तों, स्टेट में चेंज होता है, ना कि आपकी प्रॉपर्टीज़ में। प्रॉपर्टी सेम रहती है। तो अगर प्रॉपर्टी सेम है, स्टेट चेंज हुई तो क्या हो जाएगा आपका, फिजिकल चेंज हो जाएगा, यानी भौतिक परिवर्तन हो जाएगा। लेकिन अगर आपकी प्रॉपर्टीज़ ही चेंज हो गई तो आपका हो जाएगा रासायनिक परिवर्तन। जैसे लोहे से जंग, ये जो बोल रहे हैं लोहा, अगर लोहे लोहे के जंग लग गई, ठीक है, तो उस जंग से आप वापस लोहा नहीं बना सकते, तो ये केमिकल रिएक्शन हो गई। व्याख्या आप देख लीजिए, यहाँ पे पूरी व्याख्या दे रखी है मैंने। जब कोई पदार्थ किसी अन्य पदार्थ से मिलकर एक नया पदार्थ बनाता है या जब कोई पदार्थ दो या दो से अधिक पदार्थों में वियोजित होता है तो इसे रासायनिक परिवर्तन कहते हैं। तो रासायनिक परिवर्तन क्या क्या होता है, लोहे पर जंग लगना, अगरबत्ती का जलना, दूध से दही बनना, ताप कोयला ऊर्जा के लिए कार्बोहाइड्रेट्स का रूपांतरण, इस तरह के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन, पदार्थ के दबाव या तापमान में परिवर्तन के कारण पदार्थ की गैसीय अवस्था से द्रव अवस्था में परिवर्तन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो गैस से द्रव बनेगा उसको संघनन बोलेंगे, कंडेंसेशन। तो बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, बहुत इजी प्रश्न है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Neutrons are present in the nucleus of all atom except in those of, यानी किसके अंदर न्यूट्रॉन प्रेजेंट होते हैं, बस एक को छोड़ के, ठीक है। तो किसके अंदर नहीं होता, हाइड्रोजन के अंदर नहीं होते। तो हाइड्रोजन आवर्त सारणी का क्या होता है, फर्स्ट एलिमेंट होता है, फर्स्ट एलिमेंट। इसका परमाणु क्रमांक एक होता है, परमाणु भार 1.008, इसका प्रतीक होता है H। इसके नाभिक में केवल एक प्रोटॉन होता है, इसके नाभिक में न्यूट्रॉन अनुपस्थित होता है। हाइड्रोजन के परमाणु अकेले नहीं पाए जाते, अतः द्विपरमाणुक है। यह H2 के रूप में, यानी H और H का ऐसे बॉन्ड मिलता है, हाइड्रोजन इस तरह मिलता है, ये भी याद रखिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। सिरका काफ़ी बार पूछा गया यार इससे सवाल। सिरका तो आपको अच्छे से याद होना चाहिए, विनेगर बोलते हैं इसको। तो विनेगर किसका एक जलीय विलयन है, तो एसिटिक एसिड। एसिटिक एसिड का फॉर्मूला भी आपको पता होना चाहिए, C H three C O O H, ये होता है एसिटिक एसिड, जिसे इथेनोइक अम्ल भी बोलते हैं, याद रखना C H three C O O H acetic acid का फॉर्मूला होता है। फॉर्मिक एसिड किसके अंदर मिलता है दोस्तों, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, चींटियों में पाया जाता है। चींटियाँ जब आपको काटती ना तो फॉर्मिक एसिड छोड़ती है आपके शरीर में, और उससे आपको होती है भयंकर जलन। तो यहाँ पे आपका जो राइट आंसर हो जाएगा A option, acetic acid. Formic acid चींटियाँ मधुमक्खी के डंक में पाया जाता है। मैलिक एसिड आपको सेब में मिलता है, लैक्टिक एसिड आपको दूध में मिलता है, और एसिटिक एसिड आपको सिरके में मिलता है, मतलब सिरका ही बेसिकली एसिटिक एसिड होता है। नेक्स्ट पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक विटामिन मानव शरीर में संक्रमण रोकने में मदद करता है? तो विटामिन आपको दोस्तों अच्छे से पढ़ना है, ए बी सी डी जो आपके पूरे हैं, वाटर सॉल्यूबल होते हैं जिसको कीड़ा बोलते हैं, के ई डी ए, ठीक है, ये सारे आपको पता होने चाहिए, कीड़ा और जो नॉन वाटर सॉल्यूबल और नॉन वाटर सॉल्यूबल सारे पता होने चाहिए आपको। तो इसमें पूछ रहा है संक्रमण रोकने में मदद करता है दोस्तों सी, विटामिन सी आपका संक्रमण रोकने में मदद करता है, ठीक है। यहाँ पे मैंने पूरा इसमें व्याख्या भी दे दी आपको। और सी की कमी से कौन सा होता है रोग, स्कर्वी। स्कर्वी रोग जो है विटामिन सी की कमी से होता है, स्कर्वी, इस चीज़ को भी याद रखिएगा, scurvy. Okay, next question, question number twenty two. चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं, फॉर्मिक एसिड। और ये मैंने देखो एक और क्वेश्चन आता है, एक और बहुत अच्छा क्वेश्चन है, विटामिन सी को कौन सा एसिड बोलते हैं, ये भी याद रखना है, एस्कॉर्बिक एसिड बोलते हैं विटामिन सी को, ठीक है। साइट्रिक एसिड किस में पाया जाता है? साइट्रिक एसिड खट्टे फलों में पाया जाता है, ठीक है, अचार मुरब्बा में, मुरब्बा के परिरक्षण में ये काम आता है। परिरक्षण मतलब उनको उनको खराब होने से बचाने के लिए यूज़ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलता है। बेंजीन की खोज किसने की थी दोस्तों? तो बेंजीन की खोज दोस्तों माइकल फैराडे ने की थी। लेकिन इसका नामकरण अगर पूछ ले तो नामकरण किसने दिया था, ये याद रखना, नामकरण इसका मिटर्शले ने दिया था, ठीक है, मिटर्शले ने। और इसकी वलयकार व्याख्या किसने की थी? कैकूल नामक वैज्ञानिक ने। तीन क्वेश्चन बन सकते हैं यहाँ से बेंजीन से। 1825 में इसकी खोज हुई थी, माइकल फैराडे ने की थी।
प्रदीपन गैस से की थी, ठीक है। उसके बाद मिटर्सले ने 1834 में इसको बेंजोइक एसिड से प्राप्त करके इसका नाम बेंजीन रखा। उसके बाद जो इसका संरचना सूत्र वलयाकार, इसकी व्याख्या 1865 में कैकुल नामक वैज्ञानिक ने दी। तो तीन क्वेश्चन आपके क्लियर हो गए इस एक क्वेश्चन से, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी महिला वैज्ञानिक उस तत्व के से संबंधित जिसकी परमाणु संख्या 109 है? तो ये जो है मीटनर है, ठीक है, लाइस मीटनर। तो यहाँ पे हम पढ़ लेते हैं और इसको बोलते हैं मिट, मिटनेरियम, ठीक है, मिटनेरियम, मिटनेरियम एम टी, एम टी होता है मिटनेरियम एम टी, इसका परमाणु क्रमांक होता है 109 नंबर का तत्व है ये, और ये इन्हीं महान वैज्ञानिक के नाम पे रखा गया है, लाइस मीटनर के नाम पे। इसका एक्सप्लेनेशन आप पढ़ लेना। ये ऑस्ट्रियाई स्वीडिश भौतिक वैज्ञानिक थी और ये यूरेनियम के विखंडन की खोज कर रही थी और उस टीम को लेड कर रही थी जो इस पे काम कर रही थी, इसलिए इनको इसके सम, इनके सम्मान में उन्नीस सौ बानवे में परमाणु क्रमांक 109 वाले तत्व का नाम मिटनेरियम <clears throat> मिटनेरियम रखा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। उभयचरों के अध्ययन से संबंधित प्राणी विज्ञान जूलॉजी की शाखा है, तो उसको बोलते हैं हर्पेटोलॉजी। हर्पेटोलॉजी होती है जिसमें हम जो है एम्फीबियंस यानी उभयचरों का अध्ययन करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें ए आंसर हो जाएगा। हर्पेटोलॉजी प्राणी विज्ञान की एक शाखा है जिसके अंतर्गत सरीसृपों और उभयचरों का अध्ययन किया जाता है। इथोलॉजी क्या होती है? जंतुओं के व्यवहार का अध्ययन, ठीक है, जंतु कैसा बिहेव करते हैं तो उसमें उसका अध्ययन हम करते हैं इथोलॉजी के अंदर। मैमालॉजी होती है स्तनधारियों का अध्ययन और मॉर्फोलॉजी होती है पादपों और जंतुओं के का आक्रिय संरचना का अध्ययन करते हैं, ठीक है, मॉर्फोलॉजी में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा संयोजक ऊतक नहीं है? तो यहाँ पे जो आपका स्केलेटन मसल होता है दोस्तों, स्केलेटन मसल संयोजक ऊतक नहीं होता, डी ऑप्शन। इसमें आप एक्सप्लेनेशन पढ़ लेना क्या डिफरेंस होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, निम्नलिखित में से किसमें प्रति ग्राम प्रोटीन की मात्रा सबसे अधिक होती है? तो प्रोटीन आपको सबसे ज़्यादा मिलता है प्रति ग्राम सोयाबीन में, तो बी ऑप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा। सोयाबीन एक दलहनी फसल है, इसके अंतर्गत 40% प्रोटीन मिलता है, 22% तेल, 21% कार्बोहाइड्रेट और फिर अन्य तत्व मिलते हैं। Question number 28, Panthera tigris का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो पैंथेरा टिग्रिस का वैज्ञानिक नाम है टाइगर। ओके, यहाँ पे आप एक्सप्लेनेशन पढ़ सकते हो। बाघ का वैज्ञानिक नाम होता है पैंथेरा टाइग्रिस। यह भारत का राष्ट्रीय पशु भी है। बाघ जंगल में रहने वाला मांसा मांसाहारी स्तनपायी पशु है। अपनी प्रजाति में सबसे बड़ा और ताकतवर पशु है पशु है, ठीक है, इस चीज़ को याद रखिएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 29, एक वयस्क मानव के पास कितने कैनाइन दांत होते हैं? तो चार होते हैं दोस्तों कैनाइन दांत। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कैनाइंस वगैरह, कृंतक, रदनक, अग्र चवर्णक और चवर्णक। यहाँ पे मैंने सारा उसमें डिटेल भी दे दिया किस आ, कौन से दांत किस काम आते हैं संख्या के साथ, तो आप पढ़ लेना इसको। यहाँ पे चार आंसर आ जाएगा कैनाइन दांतों में। लास्ट क्वेश्चन इस मॉक टेस्ट का, एस्कॉर्बिक एसिड का लोकप्रिय नाम क्या है? विटामिन सी, मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ और इसका एक्सप्लेनेशन है। एस्कॉर्बिक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है? C six H eight O six, ये इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है, एस्कॉर्बिक एसिड का। और इसका लोकप्रिय नाम क्या होता है? विटामिन सी। इस चीज़ को याद रखिएगा।
तो ये आपके टोटल थर्टी क्वेश्चंस हो गए। इसकी पीडीएफ आपको कहाँ से डाउनलोड करनी है मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, लिंक मैं दे दूँगा, उस लिंक पे जाना और वहाँ से आप वो तीनों एड्स जैसे वॉच करोगे, थर्टी सेकेंड्स के ओनली, आपको वॉच भी नहीं करना, बस चला के छोड़ देना। उसके बाद वो डाउनलोड का ऑप्शन एलिजिबल हो जाएगा आप उसको डाउनलोड करने में, और वो ऑप्शन इनेबल हो जाएगा, फिर आप उसको डाउनलोड पे क्लिक करोगे, वैसे वो आपकी पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी, ठीक है। So thanks for watching. Next video मैं अब एक मेगा वीडियो लाने वाला हूँ टॉप थाउजेंड क्वेश्चंस की, प्रोबेबली वो बनने वाली है, तो जैसे वो कंप्लीट होगी तो मैं वो वाली वीडियो अपलोड कर दूंगा। Okay, thanks for watching.